कि वल्कम बेक माइ चैनल माइ वर्ल्ट मेडी दुनिया में आपका फिर से हाट दिक स्वावन है आज कर विशय में आपका साहह में लेकर आई हूं वहे अनुप्चारिक पत्र याने की पत्र लेखन का दुसरा भाग ठेक है पत्र लेखन का पहला बाग आपको समझा दिया है जो अगर आपको नहीं मिला हो तो मेरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है आप उसमें जा सकते हो मेरी लिंक को अप्लाई करके आपको पिर से देख सकते हों ठीक है तो आज जो में लेकर आई हम वो है आपका अपचारिक पत्र किया होताता हमारा ओफिषेर रफ्टर संस्था इन सब ने मेरी स स्थाल कृति है तो हमारे जीवन संबंदी दोस्ट निथrios सब से हमारे जीवन देने पुजा पार्ट। बर्डर्डे पार्ट। ये सब हमारे जिन्दगे के बहुत बड़ा हिस्सा है। जिस तरीक अजिसलेके से पत्रोन के साथ हमारे सब इता जानना ज़रूरी है कि हमाएजीवन में थेक कि ऊसी तरह अउनब्शाइब पर्त्र ज्यादा इंपॉर्टनल गई पिर और बात है आप पये अंगों पत्थ्र बच्चा वो है जो हमारी सगे संबंदी या आपकी सगे संबंदी नहीं है उनको भी लिख सकते हो यानि कि तोस्त मित्र जिनको आप जानते नहीं उनको भी अविवारन दे सकते हो वदाई दे सकते हो किसी को भी यानि कि हमारी जीवन शेली में जो जो चीजे इंपो पहले से लेकर अब तक करते हैं. जो हमारे जीवन के अनतर तक कल तक होते रहें उन्हीं विश्ओय के ऊपर हमारा जो पत्र है वो हे हमारा जो अनपचाइद पत्र. ठीक है और जोंकुन चीजों का ध्यान रखना हमारे लिए बहुत इmportent है क्या-क्या हम अनप्चाई पत्र में लिख सकते है कौन कौन से विशेख पर हम अनप्चाई पत्र का इस्तेमाल कर सकते है वो हमारे लिए जानना बेरी IT philosophical है तौ आप लोगों में पेहले हैं कि अंप्चाइट के लिए मैंने कुछ पॉईंस लिखा हैं यहां पर और इस साइड में भी अब यान कि मैं दाय और बाय दोरों साथे में कुछ पद रखे कुछ जह को रिक्षान कर सकते हैं यानि की हमारी पत्र लिखने में सबसे इंपोर्टिंट क्या है कि पत्र लिखन किस इस शेली से होना चाहिए, उसका आधार क्या होना चाहिए, उसमें हम क्या क्या इस्तेमाल कर सकते हैं, और किन कीन चीजों का हमें इस्तेमाल करना आवश्यक है, तो इन चीजों का हमारे लिए जानना चाहिए हैं, और सबसे पेरे, अलब्चाई पत्र में क्या क्या विशे हम बोने सकते हैं या हम हम जानना जान kalian जो तेखा ओंको सब्साइब कौन कौन पaimerा जानना जो आपको टेखें एक एक सब्सक्राइब हथा फॉराITH करना करना चाहिए रहा विज के अंचत पत्र लिखन के लिए उसके बाद में आपको इक पत्र लिखर उस पत्र द्वाराो आपको समझा दूगे कैसे आपको लिखना होता है बड़ायं पत्र यान कि किसी बी चीछ में किसे भी विर्कती को क्या हूआ हुआ एक्जाम में उसको क्या हुआ है यानि कि पूरे स्टेट में पत्र हमको क्या क्लेंगे तो तो उसको हम बढ़ाइपत्र लिखेंगे ऐसा नहीं कि श्टुडेंच को भी बढ़ाइपत्र लिखते हैं बहुत से ऐसे ऐसे केटगरी है जिनको sowas wh करना है तो अब क्या रहों के दोस्त को उसी चेश्चा सूचना देट वैंगे उसको पत्र लिख सकते हैं उसके बार है हमारा शुव कामना पत्र शुव कामना पत्र को अच्छे से पता है अगर आप मारा एक्जाम के लिए जाता है कोई काम के लिए जाते हो तो आपको इससे पहले वेस्ट उशेस दिया जाता है ना शुव कामना है दिया जाती है तो वह ह हमारा शुख कामना पत्र जो भी हमारे अनवचाइड पत्र के अंतरगत आ जाएगे उसके बार है धन्यवाद पत्र यानि कि मान देजिए आपको किसी भी तरीके से किसी ने आपको बहुत जादा मदद की हो कोई भी कोई बी चीज हो सेकते हो इसमें कोई भी विशय कोई भी आपको किसी से मदद मिली और कुछीज मिली हो या आपको किसी ने की टौफा बेजा हूं उसके ऊपर आप उसको दन्यवाद कहना चाहते हो तो वो हो जाएगा हमारा धन्यवाद तो जिसके लिए हम किसी को व्यक्तिक हो या बड़े हो चोटे हो किसी को भी अगर हम इंविटेशन कहते हैं निमन पत्र भेजना उनको इन्वाइट करना घर आने के लिए तो हम क्या करेंगे निमन पत्र का इस्तमाल करेंगे उसके बाद आखरी जुमें और भी कुछ बहुत सारे पॉइंट से जो हमाई जिंदगे इंपॉर्टेंस कुछ पॉइंट से मैंने उनको ही लिया है और बहुत सारे ऐसे पॉइंट से वो सारे आपके क्या अच्वाइगी अनप्चाइद पत्र के अंतरगता जाएंगे क्यों आप क्यों पॉइंट आपके अनप्चाइद पत्र केकर अंतरगत आप आपके आपको यह समझ में आ गया होगा कि अनप्चाइद पट्र में हम किन-पिंदविशर पर लेकर लिख सकते हैं उसके बाद देखिए घे-ट्रिपक बprofной के करते हैं कुछ भी करते हैं कि अब धंग होते हैं कि रूल्स होते हैं टीक से तरह पत्र लिखने के बी कुछ नियम atrás कि हमारी जीवन शेली में कुछ भी हम करते हैं हर चीज का पुझ ना कुछ नियम हमारा रहता ही है अबाद करें तो उसमें वह चीज चाहिए है तो फूर, पल चाहिए वगदर अझाये फ्ल मृदर वगदर जो भी चाहिए ठीक उसी तरह गर आगर हम पर Pode कर न्यक्रेश के भी और वह पतर की बाब करें उसमें, आज झाल पाद हुए भी सेली बना हुआ रहे है जिनको भेज रहे हो उनका नहीं आपका ठीक है यह सबसे पहले क्या होगा आपका पत्र होगा आपका आपका पता वहां पर अपना पता होना चाहिए ठीक है उसके वाद आपको क्या लखना है दिनांग ठीक है दिनांग आपको पता है तारीक डेट आपको लिखना है लेकिन लेकित दोस्तों में यह कहना चाहूं कि दिनान कोई-कोई जो है वह आपने ऊपर भी लिखते हैं यह पिलिक सकते हो और हाला कि आप इसा कुछ बड़ी बात नहीं है यहां पर नीचे के उपर के दोस्ते बाग में लिख सकते हैं उसके पार संबोलन करके लिखें किसको लिख रहा है अब इवादन यानि कि मान लेज़े आप किसी चोटे को लिखते हो तो आप क्या करोगे प्यार बेज़ोगी कुछ भी बेज़ोगी आशिर बते बहस सकते हो औ तो आप नमस्तर की बेच सकते हूं कि अब आपको सुचना यानि कि सुचना मतलग पत्र पें प्रक्रतिमें प्रक्रतिक Свकें व्यांस से लिख सकते हो चिकिए उसके बाद आपका है निकता है बहुते शनमध् JUST के बाद यहां पे रस्ताक्षर नकर हैं स्थ जह था हमारे मर्य पप्त्र लेकंट की पिस हिंतंगी कीई और देख सकते हैं कर दो केरी simplet पत्र का फर्मेंट देखिए यह मेरि लिखा है मान लूजे मेने लिखा और मेरे भायगे मुझे बचा है तो मेरे भाई ने कैसे पते लिखा है, उनका एड़िस यह है, जो भी आपका है, एड़िस वहां का चार्ज, जो भी आपका जगार रहे तो वहां का, फिर अच्छा असाम, यानि कि आप जे स्टेट के अंतरगत और जो दिस्टिक आपका वहां पर लिखना है, फिर दिनांग, जो आप कब लिख रहे हैं उसका थारिक, यह दिनांग जिसे मैंने कहां दिया तो यहां पर लिख सकते हों, कुछ लूग यहां पर नीचे भी लिख सकते हों, उसके बाद प्रियर यानि कि भाई जो बड़ा है मैंसे, और मेरा भाई मुझसे मेरा में प्रत्र माई हूँ, इ प्रत्र ला के उसके दा, मरा मैं30 यहांन में हों, यह अदो बड़ा देने के लिए इस लिए उसको बनाई पत्र लिखता है , दिनांग, इसको रहणफा देने के लिए लिए पत्र लिखता है चीकि उसके पर मैंने जो निखावे आपको सुना देती हूं, आशा है कि तुम सब स्वस्थ एवन प्लासन रहोंगे, मा के पत्र समाल, मा के पत्र या के समाचार मिना कि तुम करविता पाग पतिविता में फथा पुरिश्कार लाई हो, सुनकर मन बाग बाग हो गया, तुम् पविश्य में तुम इसी प्रकार परिश्रम से कार्य करते हुए, तक्षा में भी प्रतम आकर हम सब का मस्तश गर्व से उचा करोगी, मा और पापा को मेरा प्रनाम कहना या प्रनाम देना भी आपने सकते हो, चीकि? आते समय में तुम्हारे लिए कुछ लेकर आओंगा, प पड़ी भाई ने क्या लिखा तुम्हारा बड़ाबार गोपार, यानि कि जिनको लिखा वो यहां पर है और जिन्हों नी लिखा वो यहां पर है, इस चिछ को आप इस साइड में भी लिए लिए आ सकते हो, वो आपकी मर्सी को पेंड़े, यसा इसमें कोई कर्चन नहीं हो चिक है, तो जिसे में ने कहां format यही था हमारा लैटर का फूरा format और अप्चाइब पत्र ऐसी तरीके से इसी धंग से आपको लिखना है, चिक भराई परते के जिसे आपको शुक्त काम ने, जित्वी मैंने विशे दिये हैं, सारे पत्र आप चिक इसी तरीके से लिख सकते ह आखरी जो इसके बाद पत्र लिखने के बाद आप भेजोगे कैसे, बेजने के लिए उनको कैसे पता लिखोगे, क्या करोगे, लिफावर में आपको क्या लिखना है, वो मैं आपको अभी दिखा लेती है, ना, पता, पिन, यहां पे द्वारा, मांगनी जी, यहां पे चार, सिर्चर, असंजो भी है, आपको लिखना है, यह आपका आखरी पत्र लिखने के बाद आप जब लिफावर में दोगे तो यहां आपका format, यह होगा आपका लिफावर, लिफावर के ऊपर आपको क्या लिखना है, सेवा में नाम, यानि की जिनको भेज रहे हैं उनका गोपाल किसको बेज रहा था, रिया को, आपनी चोटी बेयांतों यहां पर रिया, रिया का एड्रेस, यहां पर लिखना है, पिंग कोट की साहड़े ही डाख जो है, जो डाकिया है, वो आसानी से आपका पत्र, पते पर पहुचा देता है, तो पिंग कोट लिखना बहुत उसके बाद इस साइड में, लेफ साइड में आपको द्वारा है कि जो आप भेज रहे हो, कि इनके द्वारा भेजा जा रहा है, यानि कि आप लिख रहे है, यहां पर कौन था, गोपाल लिख रहा है, तो यहां पर गोपाल राप का एड्रेस, ठीक है, यह था हमारा अनुस कर सकते हैं, मैसेज भी करके पूछ सकते हैं, ठीक है, ओके, बाइ-बाइ, आपको अगर मेरे वीजियो अच्छी लेगी, तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा, थैंक्यू